दोस्तों welcome to our channel computers Guru. आज का ये जो वीडियो है इसमें हम आपको दिखाएंगे कि learner licence कैसे बनाया जाता है, उसके लिए क्या प्रोसेस है, डॉक्यूमेंट्स क्या रिक्वायर्ड हैं, आधार कार्ड के साथ नंबर लिंक होना चाहिए, लेटेस्ट फ़ोटो अपडेटेड होना चाहिए। इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि learner licence का टेस्ट कैसे क्वालिफाई किया जाता है, फुल प्रोसेस आपको दिखाएंगे, तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में एंड तक। सबसे पहले हम आएंगे इस साइट पर, गूगल की इस साइट पर आएंगे, परिवहन पर। परिवहन पर क्लिक करके ये हमें साइट की ओर डायरेक्ट करेगा। यहाँ हमें ऑप्शन दिखाए जाएंगे, साइट पर आकर बहुत से ऑप्शन दिखाए जा रहे हैं, लेकिन हमें ड्राइवर्स और learner licence का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऊपर, इस पर हमें क्लिक करना होगा। ऊपर आके यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये हमें आगे डायरेक्ट करेगा अंदर एक साइड पर। यहाँ पर अप्लाई फॉर लाइसेंस पर क्लिक करेंगे, इस वाले आइकॉन पर। यहाँ हमें कंटिन्यू करना है इस पर डायरेक्ट, और यहाँ हम जनरल पे क्लिक करेंगे और आगे हम सेलेक्ट करेंगे डिस्ट्रिक्ट, अपना डिस्ट्रिक्ट हमें सेलेक्ट करना है और सबमिट करना है। सबमिट जब करेंगे तो हम आगे डायरेक्ट किए जाएंगे एक ऑथेंटिकेशन के इस कॉलम पर कि हमें आधार ऑथेंटिकेट करना है या फिर विदाउट आधार ऑथेंटिकेशन करना है। तो हमें सबमिट करना है आधार ऑथेंटिकेशन पर। यहाँ हमें पूछे बोला जाएगा कि मोबाइल नंबर लिंक्ड है, तो लिंक्ड है तो आधार नंबर यहाँ पर हम एंटर करेंगे नीचे, और स्टेट को सिलेक्ट करके आधार नंबर यहाँ पर हम एंटर करेंगे। और यहाँ पर आधार जो ही हम एंटर करेंगे तो यहाँ पर जनरेट ओटीपी का एक लिंक है, इस पर क्लिक करके ओटीपी जनरेट हो जाएगा जो हमारे मोबाइल नंबर पर आएगा, और मोबाइल नंबर पर हम रिसीव करके यहाँ नीचे हमने वो ओटीपी एंटर करना है। इसके लिए एक टाइम फ्रेम भी होता है, उस टाइम फ्रेम के अंदर अंदर हमने ये ओटीपी इसमें एंटर करना है। यहाँ इन तीनों कॉलम्स पर हमें क्लिक करना है, उसके बाद नीचे ऑथेंटिकेट करना है। ऑथेंटिकेट करेंगे तो हमें यहाँ पर एक यहाँ पर शो किया जाएगा कि हमारी सारी डिटेल्स जो आधार के रिगार्डिंग है वो हमें यहाँ पर शो की जाएंगी। प्रोसीड करेंगे आगे, तो आगे हम हमें कुछ और इन्फॉर्मेशन यहाँ पर भरनी है, जैसे कि देखिए क्वालिफिकेशंस क्या है, जिसका learner licence बनाया जा, जा रहा है उसका उसकी क्या क्वालिफिकेशन है वो हम यहाँ पर एंटर करेंगे। उसके बाद हमने यहाँ पर ब्लड ग्रुप, ये भी कंपलसरी, जिस जिस पर स्टार जैसा बनाया गया है वो कंपलसरी है। अभी मोबाइल नंबर जो है वो कंपलसरी है, तो मोबाइल नंबर यहाँ पर हमने एंटर करना है।
मोबाइल नंबर एंटर करेंगे पूरे ध्यान से कि करेक्ट हो, क्योंकि अगर इनकरेक्ट हम भरेंगे तो उससे प्रॉब्लम हो सकती है। हमारा जो ओटीपी जनरेट होगा वो हमें नहीं आएगा फिर, और जब हमारा learner licence तैयार हो जाएगा और हम आगे फार्म भरने लगेंगे वहाँ पर भी हमें प्रॉब्लम आ सकती है। यहाँ पर हम सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे, ये भी कंपलसरी है। उसके बाद हमने आ, सब कुछ चेक करना है कि सारी इन्फॉर्मेशन ठीक है। अगर ठीक है तो हम नीचे स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पर हमें चूज़ करना है कि कौन सी हमने learner licence के लिए किस व्हीकल के लिए हमने अप्लाई करना है। यहाँ हमें लाइट मोटर व्हीकल के लिए एलएमवी के लिए अप्लाई करना है। यहाँ हम आगे इस एरो पर क्लिक करेंगे तो यहाँ सिलेक्टेड आ जाएगा, हमारा सिलेक्शन हो जाएगा इस व्हीकल के लिए। तो इसको हमने सेलेक्ट किया है। तो एक सेल्फ डिक्लेरेशन फार्म हमने यहाँ पर अप्लाई करना है। यहाँ पर हम देखेंगे कि हमारे कौन कौन से ऑर्गन जो हैं सही काम करते हैं, उन पे हम क्लिक और यस और नो के यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उन पर यस और नो आंसर हम करेंगे। यहाँ पर डिक्लेयर करेंगे, आई हर बाई डिक्लेयर, और सबमिट करेंगे। सबमिट यहाँ पर ओके आएगा और यहाँ पर बैक आएगा। ये हमारा फॉर्म सबमिट हो गया है, ये वाला सेल्फ डिक्लेरेशन फार्म। और इसके बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आपके ऑर्गन्स ठीक हैं या नहीं हैं। फार्म भर के हमें यहाँ पूछा जाएगा कि डोनेट करने के लिए हम एग्री हैं अपने ऑर्गन्स को ना, अगर नहीं है तो नो करना है, सबमिट करना है। यहाँ हमारा एंटर्ड मोबाइल नंबर शो किया जाएगा, ये ठीक है। इसको कंफर्म करने के लिए हमें ओके करना है। इसको ओके करेंगे इसको तो हमें ये फार्म ऑलमोस्ट सबमिट हो जाएगा। यहाँ पर हमें एक बार और कहा जाता है एक्सेप्ट किया गया है, आपका आपकी एप्लीकेशन एक्सेप्ट की गई है। तो यहाँ पर ओके करेंगे और श्योरिटी के लिए एक बार फिर ओके करेंगे। यहाँ पर हम ओके सबमिट जो ही करेंगे तो हमें हमारा एक एप्लीकेशन नंबर जो है वो जनरेट हो चुका है। इसके लिए कंग्रेचुलेशंस हमें किया जा रहा है। तो यहाँ पर हम इसको ओके करेंगे तो ये ऑलमोस्ट हो गया है, डन हो गया है। तो हमें शो करेगा ये पूरा हमारी डिटेल विद एप्लीकेशन नंबर। तो इसके बाद ये सब देखकर हमने इसको कॉपी करना है, अपने पास कहीं भी लिख कर रखना है, इस पर नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करके हमें देखिए ये फ़ोटो जो आधार पे जो अपडेटेड है वो हमें यहाँ पे अपडेट हुआ हुआ मिल दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे फ़ोटो ऑटोमेटिकली आधार से यहाँ पे अपलोड किया गया है। अब हमें सिर्फ सिग्नेचर को अपलोड करना है। तो सिग्नेचर को अपलोड करने के लिए यहाँ पर नेक्स्ट जो दूसरा ऑप्शन जो अपलोड सिग्नेचर आप देख रहे हैं, यहाँ पर हम ब्राउज़ करना पड़ेगा हमें आगे अपलोड सिग्नेचर पर यहाँ पर ब्राउज़ करना पड़ेगा हमें। आगे ब्राउज़ करेंगे तो यहाँ पर हमारा हमने सिग्नेचर को पहले से तैयार करके रखा है, जो यहाँ पर रिक्वायर्ड कॉन्फ़िगरेशन है इसकी। यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे सिग्नेचर को और नीचे हम ओपन पर क्लिक करेंगे। ये ये यहाँ पर हम फिर अपलोड पर क्लिक करेंगे तो अपलोड हो जाएगा। अपलोड देखिए दिखाई दे रहा है, अपलोड हो चुका है। तो इसके बाद हमने नीचे हमने आना है और सेव पर क्लिक करना है, save photo and signature okay करेंगे, इस पर ओके करेंगे By submitting please ensure that it is correct. Okay किया हमने। तो इसके बाद हम नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट पर हम हमें इसके बाद हमें जो कहा जा रहा है वो फ़ी पेमेंट के लिए कहा जा रहा है। फ़ी पेमेंट हमें करनी है, प्रोसीड करेंगे इस पर तो हमें डायरेक्ट किया जाएगा एक नए पेज पर, जहां पर हमारी फ़ी डिटेल हमें दिखाई दी दे रही है कि फ़ी कितनी हमने कटानी है। तो इसको हम चेक करेंगे पूरी तरह से। उसके बाद हम नीचे यहाँ पर अपना गेटवे सेलेक्ट करेंगे और की कैप्चे एंटर करेंगे इस साइड, दूसरी साइड कैप्चे एंटर करेंगे, पूरा चेक करके इसको देखेंगे और उसके बाद पे नाउ पर क्लिक करेंगे। पे नाउ पर क्लिक करेंगे तो हमारा यहाँ पर I agree पर क्लिक कर रहे हैं, यहाँ पे पूरा चेक करके प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। तो प्रोसीड जब हो रहा है तो ये देखिए आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर हमें बैंक की साइट की तरफ रेफ़र किया जा रहा है। यहाँ पर हम अपना सारा कार्ड नंबर वगैरह, डेबिट कार्ड नंबर वगैरह सब कुछ यहाँ पे एंटर करके हम इसको, और ये फ़ीस हमें मैसेज आ जाएगा कि फ़ीस कट चुकी है। देखिए फ़ीस सक्सेसफुल हो चुकी है, रिसीव हो चुकी है। होम पर आएंगे वापस हम। इसके बाद हमें बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ की तरफ डायरेक्ट किया जा रहा है, वो है हमारे टेस्ट की तरफ। यहाँ पर हमें वापस हमारे होम पेज पर डायरेक्ट किया गया है। यहाँ पर एक ऊपर दिखाई दे रहा है आइकॉन learnerlicence. यहाँ learnerlicence पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे online LL test stall पर एक हम क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ दूसरे पेज पर डायरेक्ट किया जाएगा। यहाँ पर हमने अपना जो एप्लीकेशन नंबर जनरेट हो चुका था उस उस एप्लीकेशन नंबर को यहाँ पर पेस्ट करना है, एंटर करना है, पूरी तरह से चेक करके एंटर करेंगे। और इसके नीचे हमने डेट ऑफ बर्थ, जो डेट ऑफ बर्थ है जिनका लाइसेंस भर लाइसेंस जिनका लाइसेंस बनाया जा रहा है उनके डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर पूरी तरह से भरनी है। लाइसेंस देखिए, और एक पासवर्ड उनके मोबाइल नंबर पर आया है, वो पासवर्ड हमने यहाँ पर एंटर करना है। जब वो पासवर्ड हमें एंटर यहाँ पर एंटर करेंगे तो ही हम आगे डायरेक्ट किए जाएंगे। तो वो पासवर्ड बहुत इंपॉर्टेंट पासवर्ड होता है, उसको संभाल के रखना पड़ता है। और यहाँ पर प्रोसीड करेंगे, देखिए यहाँ पर हमें कुछ इंस्ट्रक्शन दी जा रही है, यहाँ पे प्रोसीड करेंगे इनको पढ़कर। यहाँ पे हमें सेलेक्ट करनी है लैंग्वेज, किस लैंग्वेज में आप टेस्ट देना चाहते हैं, आप हिंदी जानते हैं या इंग्लिश, तो इस पर हम यहाँ पे दोनों इन पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद हम इसको कंटिन्यू करेंगे। तो अब आपके सामने टेस्ट यहाँ पर हम देंगे, तो आप भी इसको ध्यान से देखें कि किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं टेस्ट में। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन हमारा आया है the sign represents. ये जो साइन है ये पी और जो कार दिखाई जा रही है हमारे, देखिए हमारे पास थर्टी सेकेंड से भी कम का टाइम है कि ये no entry for private cars, यहाँ पे पार्किंग लॉट फॉर टैक्सीज है। यहाँ पे तीसरा ऑप्शन है पार्किंग फॉर पुलिस व्हीकल्स। तो हम यहाँ पर नो एंट्री फॉर प्राइवेट ये नहीं बल्कि पार्किंग लॉट फॉर टैक्सीज, इस पर क्लिक करेंगे, कंफर्म करेंगे ये क्वेश्चन, हमारा आंसर बिल्कुल सही। दूसरा क्वेश्चन आ चुका है साथ में, थर्टी सेकेंड्स का टाइम है। Which are the following may help to deter a thief from stealing your car. इसका answer always keep the headlights on, number दो ऑप्शन है always keep keeping the interior lights on, number तीन option etching the registration number on the windows. बारह सेकंड रहे हैं और तीसरा इसका मुझे लगता है आंसर सही है, तीसरे ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। छः सेकंड रहे हैं कुल, हम जल्दी करना पड़ेगा हमें, थर्ड पे क्लिक करेंगे और कंफर्म करेंगे। एक सेकंड में देखिए क्वेश्चन आंसर इसका सही है। और तीसरा क्वेश्चन निकल आया है यहाँ पे, if you possess a licence to drive a car you can drive motorcycle and car, only car है इसका आंसर, इस पर क्लिक करेंगे। बल्कि यही है, अगर आपके पास कार का लाइसेंस है तो कार ही चला सकते हैं, अगर दोनों का है तो फिर दो, दोनों चला सकेंगे। कंफर्म करेंगे तो बिल्कुल सही जवाब। नंबर चौथा क्वेश्चन है which is the sign of no entry. तो ये पहला वाला जो है ये तो नहीं है, बल्कि दूसरा वाला ये है, इस पर हम क्लिक करेंगे, बिल्कुल सही जवाब। नंबर पाँच, the minimum distance you should keep from vehicle ahead is, एक ऑप्शन है टू सेकेंड डिस्टेंस, ये क्या है। नंबर दूसरा है double the length of your vehicle, number तीन है टू मीटर। मेरे हिसाब से टू मीटर्स है। टू सेकेंड डिस्टेंस ये कौन सा डिस्टेंस होता है ये मुझे समझ नहीं, इसका जवाब गलत है। हम अब तीसरे छठे सवाल पर आ चुके हैं, which sign denotes height limit. तो ये इसका दूसरा ऑप्शन है, ये कंफर्म है, क्लिक करेंगे, सही जवाब। Which sign denotes cross roads, तो ये जो थर्ड वाला ऑप्शन है इसके अंदर दिखाया है क्रॉस रोड्स, तो यह बिल्कुल सही जवाब। और खुश हो जाइए, आपका लाइसेंस सक्सेसफुली बन चुका है और ड्राइविंग टेस्ट भी क्वालिफाई करना है। तो होप करते हैं दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। हमारे इस वीडियो को लाइक करें, हमारे इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ हमारे इस वीडियो को शेयर करें। तो दोस्तों बने रहें हमारे साथ, जुड़े रहें हमारे साथ, हमारे इस चैनल के साथ, और हमें नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दें। तब तक के लिए टेक केयर।